Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं आरपी पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में अधिगम स्थानांतरण टॉपिक के संबंध में। और जैसा कि आपको पता है, हम लोग शिक्षा मनोविज्ञान की 500 MCQs की सीरीज चला रहे हैं, जिसका ये जो है ग्यारहवां पार्ट है। और अगर आपने पहले के 10 पार्ट नहीं देखे हैं तो आप देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया जाएगा। इन 10 पार्टों में जो है मैंने 10 टॉपिक को कवर किया हुआ है और अभी तक जो है हम लोग 215 प्रश्न पढ़ चुके हैं, तो उनको देखना मत भूलिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है वो सभी। और मैं आपसे कहना चाहूँगा, अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोस की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। तो शुरू करते हैं अपना वीडियो। पहला प्रश्न है हमारा, एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान दूसरी परिस्थिति में प्रयोग करना कहलाता है। अधिगम पठार, अधिगम निर्योग्यता, अधिगम स्थानांतरण या अधिगम अर्जन। तो ये कहलाता है अधिगम स्थानांतरण। मतलब एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति में प्रयोग किया जाता है तो वो होता है अधिगम स्थानांतरण। यह कथन किसका है? स्थानांतरण एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान, प्रशिक्षण और आदतों का दूसरी परिस्थिति में स्थानांतरित किए जाने का उल्लेख करता है। कोलसेनिक का, यलोन का, नाइट का या सोरेनसन का। तो ये कथन है सोरेनसन का। एक बार फिर पढ़ लेते हैं परिभाषा को। स्थानांतरण एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान, प्रशिक्षण और आदतों का दूसरी परिस्थिति में स्थानांतरित किए जाने का उल्लेख करता है। तो ये कथन किसका है? सोरेनसन का। देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक जरूर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, और शेयर भी करना मत भूलिएगा वीडियो को। अगला प्रश्न है, स्थानांतरण सामान्यीकरण है क्योंकि यह एक नए क्षेत्र तक विचारों का विस्तार है। यह कथन किसका है? पीटरसन का, सोरेनसन का, येलोन का, थॉर्नडाइक महोदय का। तो ये कथन है आपका पीटरसन महोदय का। इन्होंने क्या कहा है? इन्होंने कहा है स्थानांतरण सामान्यीकरण है क्योंकि यह एक नए क्षेत्र तक विचारों का विस्तार करता है या विचारों का विस्तार है। अगला है, स्थानांतरण पहली परिस्थिति से प्राप्त ज्ञान, कुशलताओं, आदतों, अभियोगिताओं या अन्य क्रियाओं का दूसरी परिस्थिति में प्रयोग करना है। मतलब स्थानांतरण जो है एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान, आदत, अभियोगिताओं, अन्य क्रियाओं का दूसरी परिस्थिति में प्रयोग करना है। यह कथन किसका है? पीटरसन का, मास्लो का, कोलसेनिक का या क्रो एंड क्रो का। तो ये कथन है आपका कोलसेनिक महोदय का। सी ऑप्शन सही है।
अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है, अधिगम के स्थानांतरण से अभिप्राय है एक कार्य की निष्पत्ति दूसरी निष्पत्ति से प्रभावित होती है। यह कथन किसका है? क्रो एंड क्रो का, यलोन एवं विन स्टीन का, थॉर्नडाइक का या स्किनर का? तो ये कथन है यलोन एवं विन स्टीन का। इन्होंने कहा है कि अधिगम के स्थानांतरण से अभिप्राय है एक कार्य की निष्पत्ति दूसरी निष्पत्ति से प्रभावित होती है। ये कथन है यलोन एवं विन स्टीन का। अधिगम स्थानांतरण के प्रमुख प्रकार होते हैं तीन, चार, दो, छः। तो ये हैं दो, सकारात्मक अधिगम स्थानांतरण और नकारात्मक अधिगम स्थानांतरण। ये इसके दो प्रकार हैं अधिगम स्थानांतरण के। यदि पूर्व ज्ञान, अनुभव या प्रशिक्षण नए प्रकार के सीखने में सहायता देता है तो यह स्थानांतरण कैसा होगा? द्विपार्श्विक, सकारात्मक, नकारात्मक या इनमें से कोई नहीं। मतलब एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति में सहायक बनता है तो ये कैसा अधिगम स्थानांतरण होगा? तो ये होता है सकारात्मक अधिगम स्थानांतरण। उदाहरण देखा जाए तो जैसे जब कोई बालक या व्यक्ति स्कूटर चला लेता है तो वो जो है मोटरसाइकिल भी चला लेता है। मतलब स्कूटर चलाने का जो ज्ञान है उसका दूसरी परिस्थिति में प्रयोग हो रहा है, तो मतलब यह कैसा होगा? सकारात्मक अधिगम स्थानांतरण। मैंने आपको बताया है कि एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति में सहायक बनता है तो वो होता है सकारात्मक अधिगम स्थानांतरण। अगला है, यदि पूर्व ज्ञान, अनुभव या प्रशिक्षण नए प्रकार के सीखने में सहायता प्रदान नहीं करता है तो यह क्या होगा? यह कैसा अधिगम स्थानांतरण होगा? नकारात्मक, सकारात्मक, क्षैतिज या समानांतर? तो मैंने आपको बताया है ये होगा नकारात्मक। मतलब एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति में सहायक नहीं बनता है तो ये होता है सकारा नकारात्मक अधिगम स्थानांतरण। जैसे मान लीजिए बाइक बनाने वाला एक मैकेनिक है तो उससे साइकिल बनाने के लिए कह दिया जाए तो नहीं बना पाएगा, या ट्रैक्टर बनाने वाला मैकेनिक है उससे कह दिया जाए मोटरसाइकिल बनाओ तो नहीं बना पाएगा। तो इस प्रकार का जो अधिगम स्थानांतरण होता है वो नकारात्मक अधिगम स्थानांतरण होता है। मतलब एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति में सहायक नहीं होता है तो ये होता है नकारात्मक अधिगम स्थानांतरण।
अधिगम स्थानांतरण के अंतर्गत समान तत्वों का सिद्धांत किसने दिया? Skinner, Crow and Crow, Judd, Thorndike. तो ये दिया है थॉर्नडाइक महोदय ने। थॉर्नडाइक जी बहुत ही महत्वपूर्ण है एग्जाम की दृष्टि से। ये हर टॉपिक में आपको मिलेंगे, चाहे बुद्धि हो चाहे प्रेरणा हो, किसी भी टॉपिक में। सबसे ज़्यादा फेमस है सीखने के सीखने के नियमों को लेकर। इन्होंने सीखने के कुल नियम दिए थे कितने? आठ दिए थे, जिसमें से तीन प्राथमिक हैं और पांच गौण हैं। तीन प्राथमिक नियम कौन-कौन से हैं? प्रभाव का नियम, अभ्यास का नियम और तत्परता का नियम। एग्जाम में बहुत ही बार पूछा गया है। इन्होंने इन सिद्धांतों को, इन्होंने मतलब अपना जो सीखने का अधिगम का सिद्धांत है उसे सिद्ध करने के लिए या सिद्ध करने के लिए इन्होंने जो है बिल्ली पर प्रयोग किया था। ये भी बात ध्यान रखिएगा आप लोग। इन्होंने एस आर थ्योरी दी है, ये भी बात ध्यान रखिएगा। सामान्यीकरण का सिद्धांत किसने दिया? मास्लो, जड, थॉर्नडाइक, स्पीयरमैन। तो ये दिया है जड ने। बी ऑप्शन इसका सही है। सामान्यीकरण का सिद्धांत दिया है जड ने। अगला है सामान्य व विशिष्ट तत्वों का सिद्धांत किसने दिया? Spearman, C H Judd, Thorndike, Abraham Maslow. तो ये दिया है स्पीयरमैन ने। पहला ऑप्शन इसका सही है। जनरल जनरल फैक्टर मतलब सामान्य तत्व और स्पेशल फैक्टर मतलब विशिष्ट तत्व। तो ये दिया है स्पीयर महोदय ने, स्पीयरमैन ने। अगला है हमारा प्रश्न, अधिगम स्थानांतरण के लिए उपयुक्त दशाएं कौन सी हैं? सीखने की इच्छा, सामान्य बुद्धि, समान अध्ययन विधियां, या चौथा है सीखने वाले की शैक्षिक योग्यता। तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये चारों दशाएं जो हैं अधिगम स्थानांतरण के लिए उपयुक्त होती हैं या महत्वपूर्ण होती हैं। कौन कौन सी हैं? सीखने की इच्छा, सामान्य बुद्धि, समान अध्ययन विधियां, सीखने वाले की शैक्षिक योग्यता। ये अधिगम स्थानांतरण के लिए उपयुक्त दशाएं हैं। अगला है स्थानांतरण अधिगम की कुशलता पर महत्वपूर्ण प्रभाव डालने वाला व्यापक कारक है। यह कथन किसका है? फ्रेंडसन, गैरेट, स्किनर, मर्सेल का। तो ये कथन है फ्रेंडसन महोदय का। पहला ऑप्शन इसका सही है। देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना मत भूलिएगा और कमेंट करना मत भूलिएगा। वीडियो को शेयर जरूर करिएगा अगर आपको अच्छा लगता है। देखिए, एग्ज़ाम तो बहुत दिनों के बाद होते हैं, जैसे सीटेट का एग्ज़ाम जो है जुलाई में होने वाला है, लेकिन तैयारी अगर हम अभी से करेंगे तो सफलता मिलेगी, अन्यथा जो है आप एक या दो नंबर से जिस प्रकार हमेशा रह जाते हैं उसी प्रकार रह जाएंगे। तो मेहनत अभी से करिए क्योंकि पढ़ना बहुत होता है। तो मेहनत करते रहिए और वीडियो देखते रहिए। मेरे सभी वीडियो अगर आप देखते हैं तो मैं गारंटी लेता हूँ जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ उसमें आप जो है अच्छे अंक लाएंगे।
अगला है, जब मानव शरीर के एक भाग को दिए गए प्रशिक्षण का अंतरण दूसरे भाग में हो जाता है तो इसे कहते हैं ऊर्ध्व अंतरण, क्षैतिज अंतरण, द्विपार्श्विक अंतरण या समानांतर अंतरण। तो जब मानव शरीर के एक भाग को दिए गए प्रशिक्षण का अंतरण दूसरे भाग में हो जाता है तो ये होता है द्विपार्श्विक अंतरण। सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न है और लास्ट प्रश्न है हमारे इस वीडियो का, जब एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान दूसरी परिस्थिति में ना तो सहायता करे और ना ही कठिनाई उत्पन्न करे तो इसमें कौन सा अधिगम स्थानांतरण होगा? शून्य स्थानांतरण, ऊर्ध्व स्थानांतरण, क्षैतिज अंतरण या द्विपार्श्विक अंतरण। तो एक परिस्थिति में सीखा गया ज्ञान जब दूसरी परिस्थिति में ना तो सहायता करे ना ही कठिनाई उत्पन्न करे तो ऐसा स्थानांतरण होता है शून्य स्थानांतरण। तो इस प्रकार हमारा आज का जो टॉपिक है वो समाप्त होता है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। थैंक यू फ्रेंड्स, आपका मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।